नमस्कार, आप देख रहे हैं rad news. मैं हूं योगेश चक्रवर्ती। बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दो चुनावी जनसभा में हिस्सा ले चुके हैं। दोनों ही जनसभा में उनकी जुबान फिसल गई। जमुई में जहां उन्होंने पीएम मोदी को 400 वोट से जिताने की अपील लोगों से की, वहीं आज nawada में उन्होंने 4000 एमपी जिताकर भेजने की अपील nawada की जनता से की। मुख्यमंत्री के इस व्यवहार पर लोग तरह-तरह की बातें कर रहे हैं। कहा जा रहा है कि मुख्यमंत्री की जुबान आजकल फिसल जा रही है, लेकिन ये कोई पहली बार और दूसरी बार नहीं है। इससे पहले आप याद कीजिए, विधानसभा में भी मुख्यमंत्री nitish kumar के जुबान फिसलते रहे हैं और सार्वजनिक तौर पर इसके लिए खेद जताते रहे हैं। लिहाजा लोगों में इस बात की चर्चा है कि क्या ये जुबान फिसलने तक का मामला है या उम्र का तकाजा है या कुछ और। आज हम इसी पर चर्चा करेंगे और वरिष्ठ पत्रकार संतोष जी से समझेंगे कि आखिर सीएम नीतीश की जुबान बार-बार क्यों लड़खड़ा रही है। संतोष जी,
देखिए, जिस प्रकार से नौकरी में एक उम्र सीमा निर्धारित की गई है, मुझे लगता है कि राजनीति में भी उम्र सीमा निर्धारित करनी चाहिए। एक एज लिमिट होना चाहिए। सत्तर साल बहुत होता है। सत्तर साल के बाद शरीर लाचार हो जाता है, मतलब मेडिकल रूप से लोग फिट नहीं होते हैं सत्तर पचहत्तर साल के बाद। तो वही स्थिति होती है। आप देखते होंगे कि सरकार ने जो तय किया है नौकरी की सीमा या हर चीज़ की एक सीमा है, तो मुझे लगता है कि राजनीति में लोकसभा, विधानसभा, खासकर मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री जैसे पद पर भी उम्र की सीमा निर्धारित होनी चाहिए। प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, मुख्यमंत्री, इन सब पदों पे उम्र सीमा निर्धारित होनी चाहिए। सत्तर साल कर दीजिए, पचहत्तर कर दीजिए, उस एज के बाद लोग नहीं रहेंगे। क्योंकि जैसे जैसे मेडिकल साइंस कहता है कि उम्र बढ़ती है तो एक मेमोरी पावर लॉस होता है। आदमी बोलना कुछ चाहता है, बोल कुछ जाता है, जुबान फिसलती है और कई तरह की परेशानियां होती है, बीमारियां परेशान करती है, आदमी काम उतना नहीं कर पाता है। तो होना चाहिए। जहाँ तक मुख्यमंत्री nitish kumar की बात है तो पिछले एक वर्षों से उनकी जुबान लगातार फिसलती रही है।
अब उनको बीमारी कहा जाए या बुढ़ापा का असर कहा जाए या मेडिकली फिट नहीं होने के कारण हो या तनाव कहा जाए, तनाव के कारण भी होता है। तो मुख्यमंत्री nitish kumar जी की लगातार जुबान फिसल रही है। बोलना कुछ चाहते हैं, बोल कुछ देते हैं, गुस्सा ज़्यादा करने लगते हैं। तो हाल में विधानसभा में तो जो उन्होंने कहा था वो तो सब जानता ही है, जिसकी प्रधानमंत्री ने बहुत आलोचना की थी। कई हर जगह सभा में नीतीश जी ने जो विधानसभा में कहा था सेक्स रेशियो को लेकर के, उसकी प्रधानमंत्री जी ने बहुत आलोचना की थी। और अभी जो चुनावी सभाएं हुई जमुई में, तो जमुई में उन्होंने मतलब इस तरह से बोलते हैं एकदम कि भाई 400 वोट से जीतेबा ना, जीतेबा ना, हाथ उठा के बोला। उसी तरह से आज 4000 सांसद देने की बात कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि पूरे तरह, पूरी तरह से जुमलेबाजी का दौर शुरू हो गया है। जो 14 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जुमलेबाजी शुरू की थी, तो वही जुमलेबाजी का दौर शुरू हो गया है। भाई भाजपा के लोग 400 पार 400 पार कर रहे हैं, तो नीतीश जी ने वो सोचा कि 400 क्यों 4000 पार कर दो, <laughs> तो अब 4000 पार सीट का कर दिए। भाई चमड़े की जुबान है, कुछ भी बोल दीजिए, मतलब आश्चर्य लगता है इस तरह से। भाई एक चुनाव हो रहा है या मजाक है या जुमलेबाजी जिस तरह से 14 में शुरू हुई थी कि भाई 15 लाख रुपया सबको दिया जाएगा, 2 करोड़ नौकरी दी जाएगी। भाई हर साल 2 करोड़ लोगों को रोजगार और नौकरी देंगे। मुझे लगता है कि पूरा 10 साल हो गए, हो गए प्रधानमंत्री जी को बने हुए, 10 साल में भी 2 करोड़ नहीं दिए होंगे। 2 करोड़ तो छोड़ दीजिए, 10 साल में 20 लाख नौकरी नहीं दिए दिए होंगे। मुश्किल से 20 लाख पूरेगा नौकरी, जो नौकरियां हैं। मतलब जुमलेबाजी का दौर। स्विस बैंक से पैसा लाएंगे, सारा धन आ जाएगा स्विस बैंक से, एक भी रुपया आया क्या? अब 400 सीट की बात किस आधार पे कर रहे हैं? एक भी रुपया आया क्या?
रुपया आया नहीं, लेकिन सिक्स बढ़ गया जी।
4 गुना बढ़ गया रुपया, तो आना दूर की बात, स्विस बैंक में पैसा और 4 गुना बढ़ गया। तो आज स्विस बैंक में किसका पैसा जमा हो रहा है? चलिए, पहले तो कांग्रेस की सरकार थी भाई, सोशलिस्ट लोग थे सत्ता में, तो भाई प्रधानमंत्री बोलते थे कि भाई स्विस बैंक में इतना पैसा है, तो जो सत्ता में थे उनके पिछले 10 वर्षों से तो भाई भारतीय जनता पार्टी की सत्ता है और 4 गुना बढ़ गया। तो भाई वो 4 गुना पैसा किसका है? कम से कम लिस्ट तो जारी कर दें प्रधानमंत्री जी, क्यों नहीं जारी करते हैं? स्विस बैंक में आज किसका पैसा है, क्यों नहीं लाए? लाने के बजाय और स्विस बैंक में डालते जा रहे हैं, कैसे जा रहा है? क्या आपकी एजेंसी कर रही है? यहाँ से पैसा कैसे बाहर जा रहा है? हवाला से जा रहा है, कैसे जा रहा है? स्विस बैंक में कैसे जमा हो रहा है? तो इन सब चीज़ों पर ध्यान देने की ज़रूरत है। और जुमलेबाजी का दौर मुझे लगता है कि ये देश के लिए बहुत ही हानिकारक है। जिस तरह से भाई अब 400 सीट से 4000 सीट, भाई पूरे विधानसभा सब मिला करके भी 4000 सीट नहीं पूरेगा।
संतोष जी, आप क्या मानते हैं कि जिस तरह से मुख्यमंत्री ने nawada की जनता से कहा कि 4000 एमपी जिताकर भेजिए और प्रधानमंत्री अगली बार भी तो रहेंगे ही, 10 साल से तो हैं ही, और जिस तरह से उन्होंने प्रधानमंत्री को लेकर उसके बाद विपक्ष में जो यहाँ के नेता हैं lalu prasad yadav, उनको लेकर के पति पत्नी ने क्या किया पिछले, तो क्या लगता है कि सीएम नीतीश के पास मुद्दों का अभाव है, इसलिए घुमा फिराकर फिर वही 30 साल पुरानी बातों पे चले जाते हैं वो?
देखिए, ना मुख्यमंत्री nitish kumar के पास कोई मुद्दा है, ना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के पास मुद्दा है। लोग अपना काम गिनाते हैं, डेवलपमेंट कि भाई हमने शिक्षा के क्षेत्र में ये काम किया, स्वास्थ्य के क्षेत्र में ये काम किया, लोगों को इतना रोजगार दिया, ये लोग बताते हैं। तो ये तो इन लोगों ने किया नहीं। तो 20 साल पुरानी बात है, जंगल राज, पहले कुछ नहीं था। और इस तरह से बोलते हैं कि भाई महिलाएं घर से निकलती नहीं थी। भाई मैंने तो वो भी दौर देखा है भाई, 90 से 2005 के बीच का भी बता रहा हूँ मैं। दुर्गा पूजा में पटना के सड़कों पर मतलब पैर रखने की जगह नहीं रहती थी। 2005 तक की बात कर रहा हूँ, 90 से 2005 के दौर की बात कर रहा हूँ कि भाई सारी रात महिलाएं घूमती थी रोड पर, कहाँ मजाल है कि कहीं कोई घटना घट जाए। एक बार घटना घटी थी, वो प्रेम मोहब्बत का मामला था, कंकड़बाग में एंकर सीजर नाम का एक घटना था। उसके बाद तो दुर्गा पूजा में कहीं कोई नहीं घटनाएं घटी। लेकिन एक मीडिया के द्वारा एक माध्यम बनाया गया जंगल राज, जितने ब्यूरोक्रेट्स हैं सबने मिलकर के एक उपाधि दे दी, जंगल राज, जंगल राज। अरे भाई क्या जंगल राज, भाई बोलते थे शाम के बाद नहीं निकलती थी, छठ के दिन में भाई पूरा पटना स्वच्छ रहता था, दुर्गा पूजा में देखिए, आम दिन भी भाई लोग, हम तो भाई बोलते हैं कि भाई जंगल राज था, लोग बोलते हैं कि महिलाएं नहीं निकलती थी। भाई कोई तो बताए कि भाई किसकी माँ बहनों को कोई उठा कर ले गया। कुछ घटनाएं आप अगर क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार देखिएगा तो उस समय से ज़्यादा घटनाएं अभी हो रही है। क्राइम रिकॉर्ड रिकॉर्ड ब्यूरो आप निकाल लीजिए,
खासकर महिलाओं के खिलाफ हिंसा ज़्यादा बढ़ी है।
2005 से पहले की और आज की, 2005 में के पहले भी मैंने रिपोर्ट लिखी थी, अपराध के मामले में अव्वल राजस्थान था, उत्तर प्रदेश था, ना कि बिहार था। बिहार हर मामले में ग्यारहवें नंबर, बारहवें नंबर पर था।
और आज भी स्थिति वही है अपराध के मामले में। और उस समय जो हत्या की घटनाएं होती थी उससे ज़्यादा अभी हत्या हो रही है, उससे ज़्यादा आपराधिक घटनाएं हो रही है, उससे ज़्यादा बलात्कार की घटनाएं हो रही है। तो एक तंत्र था जो लालू प्रसाद को बदनाम करने के लिए पूरे बिहार को बदनाम किया है और इसके लिए मीडिया दोषी है, मीडिया ने किया है, उसमें ब्यूरोक्रेट भी शामिल थे और विपक्षी दल तो थे ही, और उसमें कहीं ना कहीं मतलब सब लोग मिल करके सब लोगों को एक बात हजम नहीं हो रही थी कि भाई लालू प्रसाद के आते के साथ ही एक सामाजिक जागृति लोगों में आई, सामाजिक क्रांति आई बिहार में। मुझे नहीं लगता है कि लालू प्रसाद के आने के बाद जो क्रांति आई बिहार ही नहीं पूरे देश में, मुझे नहीं लगता है कि पचास सौ वर्षों में वैसी क्रांति आई होगी। लोगों को लगा कि उनका अपना कोई मुख्यमंत्री बना है, लोग घर से बाहर निकलने लगे, लोग आवाज़ उठाने लगे। तो ये लोगों को हजम नहीं हुआ। जो सामंती ताकतें थी, जो सवर्ण समाज था, उसको ये हजम नहीं हो रहा था कि एक दलित भाई मंदिर में पुजारी बन गया, महावीर मंदिर में एक दलित ब्लॉक में जाकर के बीडीओ के सामने कुर्सी पर बैठ रहा है। ये सामंती ताकतों को हजम नहीं हो रही थी कि एक दलित और पिछड़ा उनके सामने भाई ठीका लेने लगा, एक दलित और पिछड़ा भी भाई ठेकेदारी करने लगा। भाई ब्लॉक में जब जो पहले एक छत्र राज था कि भाई जो भी ठीका पत्ता होगा वो सामंती ताकतें ही करेंगी, बस कोई टेंडर नहीं डालेगा वही।
बिल्कुल संतोष जी, एक चीज़ और है कि सीएम नीतीश ने कहा कि नौकरी की बात की, उन्होंने रोजगार की बात की और कहा कि झूठा जो है वो क्रेडिट ले रहा है।
तो
tejashwi yadav की ओर उनका इशारा था, नाम नहीं लिया लेकिन इशारा उन्हीं की तरफ था कि झूठा क्रेडिट ले रहा है। अभी चुनाव खत्म होते होते हम 10 लाख नौकरियां पुरा देंगे। तो ये 10 लाख नौकरियां पुराने का उन्होंने जो बात कही है उसमें कितना दम लगता है? अभी टी आर थ्री हुआ तो पूरा पेपर ही ये हो गया, लीक हो गया।
देखिए, जो नीतीश जी बोल रहे हैं कि भाई पंद्रह पंद्रह साल में 2005 से पहले क्या था, तो लोगों को याद होगा कि बीपीएससी से पैंतीस हज़ार शिक्षकों की बहाली हुई थी और वो लालू प्रसाद जी ने ही किया था और उसमें हंड्रेड परसेंट ईमानदारी से हुई थी, एक क्वेश्चन इधर उधर नहीं हुआ था और सारे मेरिट वाले स्टूडेंट आए थे। पिछले पंद्रह वर्षों से लालू प्रसाद ने जो टीचर बहाल किया था वही स्कूल चला रहे थे, ना कि सर्टिफिकेट लाओ और नौकरी पाओ पाओ वाले लोग स्कूल चला रहे थे। सारे स्कूल की जिम्मेवारी जो लालू प्रसाद द्वारा बहाल किए गए टीचर संभाल रहे थे। मतलब आप बिहार के ज़्यादातर थानों में देखिएगा तो लालू प्रसाद ने जो दारोगा की बहाली की थी वही थाना संभाल रहे थे और सिपाही की भी बहाली उस समय हुई थी, सब चीज़ हुई थी, ऐसा नहीं कि पहले बहाली नहीं हुई थी। tejashwi yadav ने 2020 में चुनावी एजेंडा तय किया आज नीतीश जी बोल रहे हैं कि हम 10 लाख नौकरी दे देंगे। उसने तय किया कि भाई हम अगर मुख्यमंत्री बनेंगे तो पहली कैबिनेट में 10 लाख वैकेंसी निकालेंगे, 10 लाख लोगों की बहाली की, सरकारी नौकरी, ना कि ठेका पर था। तो नीतीश जी मन से बोलते थे, आपके पास रिकॉर्डिंग होगा कि कहाँ से नौकरी देगा, पैसा कहाँ से लाएगा, पैसा है बाप के यहाँ से लाएगा, जेल में से पैसा लाएगा, ये नीतीश जी बोलते थे। और आज वो बोल रहे हैं कि भाई हम 10 लाख तो नौकरी देंगे चुनाव आते आते। तो ये tejashwi yadav की देन है कि आज नीतीश जी बोल रहे हैं कि हम 10 लाख नौकरी देंगे। प्रधानमंत्री बोल रहे हैं कि भाई क्या पाँच साल दो हज़ार पाँच से पहले क्या था, जंगल राज था, नौकरी की बात वो कर रहे हैं। तो tejashwi yadav ने एक युवाओं को रोजगार और नौकरी की बात उठाई और उसके पीछे आज nitish kumar चल रहे हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चल रहे हैं। एक बिहार का एक लड़का युवा जो कि जिसने एक नई लकीर खींच दी है और पूरा देश उसके पीछे चल रहा है नौकरी की नौकरी की बात कर। आज कोई भी मुख्यमंत्री हो, सब एक ही घोषणा कर रहा है कि हम सरकारी नौकरी देंगे।
आखिर क्या वजह है, क्या लगता है आपको कि एक युवा की लकीर पक, जो है पकड़ करके ये इतने वरिष्ठ नेता हैं उसे पीट रहे हैं, ढिंढोरा पीट रहे हैं, क्या क्या मजबूरी है इनके पास? क्या इनके पास कोई टीम नहीं है? क्या इनके पास कोई आइडिया नहीं है?
मेन बात यह है कि पहले लोग सब चीज़ को, सरकारी नौकरी को एक साजिश के तहत ख़त्म करते जा रहे थे, क्योंकि नौकरियों में आरक्षण की व्यवस्था थी और जब कोई भी बहाली निकलती थी तो उसमें 50 प्रतिशत आरक्षण दिया जाता था। अब वो आरक्षण का दायरा भी बढ़ गया है, वो 75 प्रतिशत हो गया है, पैंसठ प्रतिशत। तो पहले लोग आरएसएस का जो रणनीति है, आरएसएस की रणनीति, और बिहार में भाजपा के समर्थन से सरकार चल रही थी, समझिए कि भाजपा की ही सरकार थी और केंद्र में भी वही सरकार थी, तो वो नौकरियों को समाप्त करते जा रहे थे और ठेका प्रथा कर रहे थे। वैकेंसी यूनिवर्सिटी में जहां भी हो, दो चार वैकेंसी एक निकालते थे और धीरे धीरे वो सामंती ताकतों का दबदबा नौकरियों में होता जा रहा था, जो आज से तीस साल पहले जैसे होता था कि हर नौकरी में वही लोग रहते थे, वही डिसीजन मेकर थे, उन्हीं की बहाली होती थी। तो ठेके के माध्यम से nitish kumar ने फिर वही प्रथा को लागू किया। आप देखते होंगे जो भी ठेके पर बहाली हुई, क्या, क्या उसमें आरक्षण का पालन हुआ? क्या कुछ नहीं पालन हुआ। और आप पिछड़ों की बात करते हैं और tejashwi yadav ने जब 10 लाख की बात की तो बिहार, पूरा बिहार का युवा उमड़ पड़ा था tejashwi yadav के पीछे। और जब फिर जब tejashwi yadav सरकार में शामिल हुए तो नीतीश जी से उन्होंने यही बात कही, मुझे जो जानकारी है कि भाई हमको कुछ नहीं चाहिए, बस 10 लाख का हमने जो वादा किया है उसको पूरा कीजिए। तो नीतीश जी ने कहा कि हो जाएगा। और आप देखते होंगे tejashwi yadav कोई ट्रांसफ़र पोस्टिंग में कभी नहीं पड़े। वो उनके मंत्री कोई भी अगर गए डीएमएसपी के ट्रांसफ़र के लिए एसडीओ, तो बोले कि नहीं अपने डिपार्टमेंट में नौकरी की बात कीजिए।
ट्रांसफ़र पोस्टिंग का नहीं। तो उन्होंने नौकरी दी, देना शुरू किया। शिक्षा डिपार्टमेंट rjd के पास था, tejashwi yadav ने पहल की और शिक्षकों की बहाली हुई टोटल पाँच लाख, सत्रह महीने में पाँच लाख। नीतीश जी अगर बहाली की बात करते हैं कि भाई अब कर देंगे, तो भाई सत्रह वर्षों में क्यों नहीं किया नीतीश जी ने दस लाख लोगों की बहाली? सत्रह महीने में पाँच लाख हो गया तो सत्रह साल में पाँच लाख बहाली नीतीश जी को किसने रोका था? तो ये tejashwi yadav ने एक नई लकीर खींची है और युवाओं में उत्साह है। आज भी nitish kumar जो बोल रहे हैं, लेकिन बिहार के जो युवा हैं वो जान रहे हैं कि tejashwi yadav के कारण ही नौकरी मिली है और तेजस्वी ने ही जो लकीर खींची है। आज nitish kumar बोल रहे हैं कि दस लाख पूरा करेंगे, क्यों? इसलिए कि तेजस्वी को क्रेडिट ना मिले। लेकिन बिहार के युवा वर्ग जान रहे हैं कि तेजस्वी ने नौकरी दिया, नौकरी की एक नई लकीर खींची है।
लेकिन लेकिन संतोष जी, सीएम तो कह रहे हैं कि 2025 के विधानसभा चुनाव आते आते जो है हम आपके जो 10 लाख नौकरियों की बात है वो हम पूरा करेंगे, उससे ज़्यादा भी हो सकता है और बार बार उनका जुबान भी फिसल रहा है। तो जो जिस तरह से वो जनता के सामने अपनी बातें रख रहे हैं, उससे यही साबित हो रहा है कि 2025 के विधानसभा चुनाव के लिए भी वो मनमनाए हुए हैं, जो कहते हैं कि मन ही मन पुआ पकाना, वो पका रहे हैं कि अगली बार भी हम मुख्यमंत्री बनेंगे। क्या लगता है आपको कि बिहार के युवा, बिहार की जनता इनको एक और मौका देगी?
देखिए, मुझे नहीं लगता है कि बिहार की जनता को छोड़ दीजिए बात, भाजपा ही nitish kumar को मौका नहीं देने देगी। लोकसभा चुनाव में ही फिनिश कर देगी, लोकसभा चुनाव में ही उनके कैंडिडेट को हराने का काम करेगी। अभी जो भारतीय, मुझे जो जानकारी है, भारतीय जनता पार्टी ने जो अपने कार्यकर्ताओं को मैसेज दिया है कि भाई जदयू के और लोजपा के कैंडिडेट का जो भी कार्यक्रम होगा उसमें शामिल नहीं होना है आप लोगों को, बगैर पार्टी से पूछे हुए, अपने मन से वो बुलाएं तो भी नहीं जाना है। अपना एनडीए के कैंडिडेट का प्रचार के रूप में आप अलग प्रचार करते रहिए, चुनाव का प्रचार लोकसभा का करते रहिए, लेकिन कैंडिडेट के साथ नहीं।
जी।
और कैंडिडेट के साथ जाना है तो पार्टी नेतृत्व से पूछ करके आदेश मिले तब जाना है, कैंडिडेट के बुलाने पर नहीं जाना है। तो ये एक मैसेज है भाई कि भारतीय जनता पार्टी nitish kumar को फिनिश करने की तैयारी कर रही है। और देखिएगा लोकसभा चुनाव में ज़्यादातर सीटों पर nitish kumar के कैंडिडेट को भाजपा इंटरनल हराने का काम करेगी, जिस प्रकार से पच्चीस के, बीस के चुनाव में भाजपा ने किया था। और जहाँ तक वो नौकरी की बात है, पच्चीस के चुनाव तो अच्छी बात है, युवाओं को कम से कम कल्याण होगा, नौकरी तो लगेगी। प्रधानमंत्री ने तो नौकरी नहीं दिया, भाई नीतीश जी मंच पर हैं तो प्रधानमंत्री क्यों नहीं दस साल का अपना श्वेत पत्र जारी करते हैं कि दस साल में उन्होंने कितने लोगों को सरकारी नौकरी दी? श्वेत पत्र जारी करना चाहिए। आपको पता है सरकार ने क्या किया है रोजगार के नाम पर? जितनी बीस वर्षों से पुरानी कंपनियां जितनी थी खुली हुई, सबको पोर्टल बना करके सबको रजिस्ट्रेशन के लिए किया गया है, मतलब पोर्टल बनाया गया है, सबको रजिस्ट्रेशन के लिए बाध्य किया जा रहा है। और रजिस्ट्रेशन जो आज के डेट में जो हो रही है, पुरानी कंपनियों, पुराने जो मतलब छोटे-छोटे जो व्यापारी हैं, उस सबको रजिस्टर्ड करवा रहे हैं और उसमें कितने लोगों को आप रोजगार दे रहे हैं वो कॉलम है, है। और आज के डेट में रजिस्टर्ड हो रहा है और इतने बड़े जालसाजी कर रहे हैं केंद्रीय, केंद्र सरकार कि उसमें जो लोग पुराने जो बरसों से जहां काम लोग कर रहे हैं उसको आज रजिस्टर्ड कराकर उसको शो कर, करेंगे कि भाई इतना रोजगार दिया। जबकि सच्चाई ये है कि भारतीय जनता पार्टी ने रोजगार छीनने का काम किया है। आपको एक, आपको उदाहरण दे देना है सहारा का। सहारा में 20 लाख लोगों को रोजगार मिला हुआ था। बिहार और यूपी का कोई परिवार ऐसा नहीं है जो कि सहारा से नहीं जुड़ा हुआ था। उसका अट्ठाईस हजार करोड़ रुपया सेबी के माध्यम से जब्त कर लिया। आज 20 लाख लोग तो बेरोजगार हो रहे हैं, नौकरी उनकी जा रही है, तो उसका चिंता तो नहीं है। केवल अडानी अंबानी जो गुजराती है उसके बारे में केवल सोचते हैं। आप देख लीजिए ना, नरेंद्र मोदी के बनने के बाद केवल गुजराती लोगों का विकास हो रहा है, बिजनेस में, ठेका में, चाहे भारतीय जनता पार्टी में भी देख लीजिए, दिल्ली का जितना कार्यालय है चाहे हर जगह गुजराती को बैठा दिया गया है। तो प्रधानमंत्री केवल गुजरात का डेवलपमेंट देख रहे हैं और गुजरात के लोगों का विकास देख रहे हैं, देश का विकास नहीं देख रहे हैं। तो ये हास्यास्पद है, मुझे लगता है कि इस पर लोगों को सोचना चाहिए, नहीं तो आने वाला समय बहुत ही भयावह होगा।
तो सीएम नीतीश की जुबान बार-बार फिसल रही है, शायद वे भी पीएम मोदी को पचा नहीं पा रहे। और जैसा कि संतोष जी ने कहा कि सीएम नीतीश भले ही 2025 का ख्वाब देख रहे हों, लेकिन उससे पहले bjp ही उन्हें निपटा देगी। फिलहाल इतना ही। आप हमें फेसबुक पर फॉलो करें, यूट्यूब पर subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट कर अपना महत्वपूर्ण विचार और सुझाव जरूर दें। धन्यवाद।